पूरे देश में किसानों का अंदोलन चर्चा का विशे बना हुआ है पंजाब और हर्याना के किसान कई रातों से दिली के सड़कों पर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं मोधी सरकार ने हाली में कुछ नई किसान बिल पास किये हैं जिनके खिलाफ पूरे देश के किसान सड़क पर है इन किसानों की मांग है कि सरकार ये बिल बिना शर्त के वापस ले क्यूंकि इन से किसान को केवल नुकसान होगा अलंकि सरकार किसानों को ये भरोसा दिलाने में जुटी हुई है कि इन बिलों से उनकी हालत सुधरेगी इसी बात को लेकर दोनों पक्षों में बाची चल रही है लेकिन अभी तक कोई नतीजा नहीं निकला है किसान बीती कई रातों से परिशान है और उनकी परिशानी अब देश के नामी लोगों को भी सताने लगी है ये नामी लोग लगातार सरकार से समाधान निकालने की मांग कर रहे हैं बॉलिवर्ड फिल्म इंडस्ट्री में धरम पाजी की नाम से मशूर आक्टर धरमेंद्र हाली में ट्वीट करके देश की सरकार से मांग कर रहे हैं कि वो किसानों के समस्या का समाधान निकाले लेकिन फिर नजाने ऐसा क्या हुआ कि धर्मेंद्र ने ट्वीट हटा दिया धरमपाजी ने अपने ट्वीट में लिखा सरकार से प्रार्थना है कि किसान भाईयों के परिशानियों का कोई हल जल्दी तलाश कर लें कोरोना के केस्स दिली में बढ़ते जा रहे हैं यह बहुत दुख़द है आपको बता दे कि धर्मेंदर भी किसान परिवार से आते हैं और उनके माता पिता भी पंजाब के ही रहने वाले थे धर्मेंदर को इसी कारण किसानों के चिंता हो रही है और वो हालाग को देख कर पर चुप्पी साधे बैठे हैं जिसके चलते वो कई लोगों के निशाने पर भी आ चुके हैं वहीं बॉलिवर्ड अक्ट्रिस कंगना रानौत इस मामले पर सरकार का सपोर्ट कर रही है और फार्मर्स के प्रोटेस्ट को लेकर विवादित ट्वीट्स कर रही है जिसके चलते पंजाब फिर्म इंडस्ट्री के काई स्टास ने कंगना को जबर्दस्त लतार लगाई है वैसे किसान आंदोलन को लेकर किये गए धर्मेंद्र के ट्वीट पर आपका क्या कहना है कमेंट कर हमें जरूर बताएं जरूर बताएं